ठीक है, चलो कॉन्सेप्ट शुरू करते हैं। मैं कॉन्सेप्ट बता देता हूँ हमें करना कैसा है। और देखो, हर चीज़ को करने से पहले हमें कुछ चीज़ें क्लियर करनी होंगी, मतलब उसके साइड इफेक्ट क्या हैं, इफेक्ट क्या हैं। इस चीज़, इस विधि के लिए एक मतलब मैं खास वार्निंग ये दे दूं कि आपको स्ट्रिक्ट रहना पड़ेगा अपने एसएल को लेके। अगर आपने एसएल को स्ट्रिक्ट नहीं लिया तो ये समझ लो कि ये इतनी डेंजर है ये विधि कि आपका बहुत ज़्यादा नुकसान कर देगी, और प्रॉफिटेबल भी इतनी है कि आपको बहुत बढ़िया प्रॉफिट देगी। लेकिन अगर आप इसमें कंजूस नहीं बने तो समझ लो फिर आप बड़ा लॉस करने वाले हो। अगर आपको वही वो एक retailer में जो रहता है ना कि बड़ा लेने का लालच रहता है या फिर खोने के लिए मतलब वो कई बार खुला छोड़ देता है तो मार्केट के साथ फाइट करता है, तो वो चीज़ यहाँ नहीं चलेगी, बिल्कुल भी नहीं चलेगी। मैं ये विधि इसी इसीलिए मैंने आपको टास्क दिया है, मैंने अभी इसको ट्रेड करने के लिए नहीं बोला। आप इसको टास्क मेरे को व्हाट्सएप पे दोगे, उसके बाद में मैं आपको बताऊंगा कि आपको करना है नहीं करना, क्या मतलब आप सही कर रहे हो नहीं कर रहे हो। ठीक है, अगर हम इस विधि में देखेंगे अपनी क्या क्या चीज़ें होंगी। सबसे पहली चीज़ होती है अपनी Psychology. Psychology हमारी क्लियर होगी, हमारा व्यू तैयार हो जाएगा। उसके बाद में हम, हम हमारा मैनेजमेंट बनाते हैं, और मैनेजमेंट में एक ही चीज़ मेन होती है अपनी रिस्क रिवार्ड। और इसमें आप ये मान के चलो कि मिनिमम मिनिमम आपको वन फाइव मिल जाएगा। और वन फाइव मिलने का मतलब आप समझ लो कि आप अगर मैंने एक ब्रैकेट वाला कॉन्सेप्ट दिया था जिसमें आपका एक लाख का अगर अकाउंट है, अगर आप तैंतीस बार ट्रिगर लेते हो, तैंतीस बार ट्रेड ले सकते हो एक लाख में, और आपने अगर वन बाई फाइव ले लिया, समझ लो वन बाई फाइव, ये आपका लूजिंग का है और ये आपका विन का है, तो आप समझ लो कि आप अगर पांच लगातार भी लूज करने के बाद में अगर आपने दो भी विन कर लिया तो फिर आप क्या होगा कि पांचों की पांचों कट जाएंगी और दो में से एक बचेगा, यहाँ पे एक पांच आ जाएंगी, यानी कि ये पांच ट्रिगर इधर शिफ्ट हो जाएंगे अगर इसमें तैंतीस ट्रिगर हैं तो। तो मेरा कहने का मतलब इस रिस्क रिवार्ड में धीरे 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 आपकी ये सारी ट्रेडिंग इधर आ जाएंगी, आपका फंड डबल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर आप लगातार दस भी यहाँ हिट हो जाती है, मतलब लगातार दस एसएल चले जाते हैं और मात्र यहाँ तीन आ जाती हैं, तो भी आप पांच प्लस में रहोगे आप यहाँ पे। ये इसकी खास चीज है। तो ये आ गई, हम बात करें Psychology, फिर दूसरा मैनेजमेंट। मैनेजमेंट में हमें हमेशा कंट्रोल, क्योंकि देखो मेरे साथ क्या होता है मैं पहले बता देता हूँ। मैं एक ट्रेड ले रहा हूँ, जैसे साइज है पाँच सौ की, और मैंने ऐसा पकड़ा है जिसका एसएल सिर्फ चार पॉइंट है, मात्र चार पॉइंट एसएल है। कई बार मैं एक एक पॉइंट के ऊपर भी एसएल पकड़ता हूँ। अब मैंने उस ट्रेड को अचीव करने के लिए पहले दो बार एसएल खाए, और दो बार एसएल में मेरे चार चार पॉइंट के ही एसएल रहे हैं, तो मैंने करीबन दो हज़ार का नुकसान यहाँ खाया, दो हज़ार का नुकसान यहाँ खाया। अब दो हज़ार का नुकसान मैंने यहाँ लेके चल रहा हूँ। ये मेरी तीसरी ट्रेड है, पाँच सौ की साइज है मेरी, चार पॉइंट में दो हज़ार रुपये का नुकसान है। अब होता क्या है मेरे साथ जो एक्चुअल में हुआ है मैं वो शेयर कर रहा हूँ, ना कि retailer के साथ। अब मैंने यहाँ ट्रेड लिया, मैं चार हज़ार का नुकसान लेके बैठा हूँ।
ठीक है। अब मेरा यहाँ से मार्केट पूरा पलटने वाला है, मैंने वो तय कर रखा पूरा पलटेगा। अब मार्केट में यहाँ चार पॉइंट आते हैं तो मैं ढाई सौ की साइज निकाल लेता हूँ। ये बहुत डेंजर है। ढाई सौ की साइज मैंने निकाल ली, मैंने क्या किया, अपना इस ट्रेड का एसएल सुरक्षित कर लिया। अब मेरा इस ट्रेड में कोई नुकसान नहीं रहा। उसके बाद में थोड़ा सा नीचे और आता है, इन ट्रेडों का जो नुकसान है वो भी कवर कर लेता हूँ, करीबन मैं डेढ़ सौ की साइज और निकाल लेता हूँ, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि मुझे मेरी strategy पे भरोसा नहीं है। अगर मैं दो बार असफल हुआ हूँ तो मैं तीसरी बार सफल हूँ, क्योंकि हर ट्रेड की एक एक्यूरेसी होती है। इसकी एक्यूरेसी मोर देन एटी परसेंट आपको मिल जाएगी, ठीक है, सेवेंटी एटी परसेंट। अगर मैं दो बार असफल हुआ हूँ और इसी ट्रेड को अगर हैंडल करके चल रहा हूँ और लास्ट में मैं इसमें धीरे धीरे काटते एक पच्चीस की साइड छोड़ता हूँ, सारी कवर कर ली मैंने मिनिमम प्रॉफिट में, और वो ट्रेड को मैं लंबा लेके जा रहा हूँ जो मेरा एक्चुअल जहाँ टारगेट होना चाहिए। तो एक्चुअल मेरे लास्ट में हाथ में आएगा तीन से चार हज़ार या पाँच हज़ार रुपये। और मैं उस ट्रेड से अगर यहाँ से जो लेके चला हूँ वही ट्रेड मैं यहाँ तक लेके आऊँ प्रॉपरली, तो मेरे हाथ में आएगा पचास हज़ार रुपये। यही मैं पचास हज़ार लेके निकलूंगा, यही मैं ज़्यादा स्मार्ट, यानी कि स्मार्ट, ज़्यादा स्मार्ट का मतलब मैं चटक बना, तो फिर मेरे हाथ में ये आएगा। क्यों बना? क्योंकि मैं इसका भी एसएल सेव कर लेता हूँ, उनका भी मैं लॉस कवर कर लेता हूँ। जो पीछे हो गया उसको यहाँ कवर करने आओगे तो मतलब ये है कि आपने अगर देखा कि तीन बकेट तो बना ली, आपने तैंतीस ट्रिगर भी तैयार कर लिया, आपने रिस्क रिवार्ड भी तैयार कर लिया, अब आपकी यहाँ चार ट्रेड चली गई हैं और आप उसकी रिपेयरमेंट के लिए यहाँ की ट्रेडों को अफेक्ट कर रहे हो, तो मतलब आप ये पूरे सिस्टम को डिस्ट्रॉय कर रहे हो, और ये पूरा सिस्टम डिस्ट्रॉय कर रहे हो तो आप कभी जीत नहीं सकते, बड़ा नहीं लेके आ सकते। तो फिर आपको इसमें स्ट्रिक्ट भी रहना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि strategy क्या है और करना क्या है। इसमें हमें ब्रैकेट प्ले करना है। पहले मैं बता देता हूँ ब्रैकेट क्या होता है। ब्रैकेट एक ऐसा एरिया होता है जिसमें हम एक छोटा सा एसएल, मतलब कंजूस बन के एक छोटा सा एसएल तय करते हैं कि ये एरिया पे हम बाइंग करेंगे और ये एरिया हमारा एसएल का होगा नीचे की साइड, मतलब सिर्फ ये एरिया है जो मैं दे सकता हूँ मार्केट को नुकसान में, और मेरे लिए ये एरिया खुला रहेगा, मैं ले सकता हूँ इस एरिया को, ठीक है। नीचे मार्केट कितना भी चला जाए मेरे अगेंस्ट में मैं सिर्फ इतना दूंगा, ये मैंने तय कर रखा है। बट ये हर जगह नहीं प्ले कर सकते, इसके लिए वो एरिया बहुत स्मार्टली प्ले ढूंढना पड़ेगा हमें। अब कैसे ढूंढेंगे वो भी मैं बता दिखाऊंगा आपको। अगर हम देखते हैं ये एरिया मैंने चूज कर लिया, अब ब्रैकेट भी मैंने तैयार कर लिया, अब मैं इसको प्ले कैसे करूंगा? जैसे ही इस रेट पे, मान लो कि ये रेट है 151 की रेट है, ऑप्शन में बात कर रहा हूँ, और यहाँ रेट मैंने एसएल तय किया 146 का, ठीक है, पांच पॉइंट का मेरा कोई एसएल है, तो मार्केट अगर इससे ऊपर निकलेगा तो 151 पे ही मैं बाय करूंगा, 146 मेरा एसएल रहेगा। मार्केट इससे ऊपर जाएगा, मेरे पास एक रेंज है, अच्छी रेंज है, तो मैं उसको कवर करूंगा। और एसएल में जाएगा तो सिर्फ मैं दूंगा ये चार या पांच पॉइंट जो भी मेरे हैं वो मैं चार या पांच पॉइंट दूंगा। नीचे मार्केट चालीस पॉइंट चला जाए, मुझे कुछ भी उससे लेना देना नहीं है, ठीक है।
ये चीजें समझ में आ गई आपको? अब मैं आगे चलता हूँ, जिसको बोलना वो अनम्यूट कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, डिस्कशन में बढ़िया रहेगा, ठीक है। ये ब्रैकेट की चीज समझ में आ गई तो अब मैं आगे आता हूँ थ्योरी के ऊपर। अपनी strategy क्या है, हमें वो एरिया फाइंड करना होता है जिस एरिया में मार्केट के पलटने के चांसेस ज्यादा होते हैं, और हम यहाँ मल्टी टाइम फ्रेम यूज करेंगे, मल्टी टाइम फ्रेम यूज करेंगे कि कहीं से कंफर्म करेंगे और किसी जगह पे प्ले करेंगे, ठीक है। कंफर्म करने के लिए हमें हमारे पास टाइम फ्रेम रहेगी पंद्रह मिनट और प्ले करने वाली टाइम फ्रेम रहेगी वन मिनट, जो जैसा कि हम वन मिनट पे करते हैं, ठीक है। वन मिनट में हम प्ले करेंगे, पंद्रह मिनट से हम अपना ट्रेड का पूरा का पूरा मतलब strategy को बिल्ड करके लेके आएंगे, तैयार करके लेके आएंगे। अब उसमें वो एरिया कहाँ होगा, कहाँ ट्रेड करना है, ये दे, देख लेते हैं। पंद्रह मिनट के चार्ट को अगर एक सेकंड, मैंने कोई तैयार भी कर रखा है पंद्रह मिनट का चार्ट, यहाँ ये पंद्रह मिनट का चार्ट, एक नया चार्ट ले लेता हूँ मैं, एक काम करता हूँ यहाँ से पंद्रह मिनट का चार्ट ये है। चलो इसमें मैंने कल किसको बताया था, ये पंद्रह मिनट का चार्ट रहा, शायद मैंने कल किसी को ये बताया था ये वाली, हाँ ये पंद्रह मिनट का चार्ट है, इसको बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है। हम्म, अब हम क्या करेंगे, जैसे कि मार्केट कहीं से भी स्टार्ट होता है, ये चीजें हटा देता हूं मैं, ठीक है। मार्केट जहां से भी स्टार्ट होता है, जैसे मान लीजिए गिरावट आ रही है, गिरावट आ रही है, अब मार्केट यहाँ से ऊपर चलना स्टार्ट हो गया, तो हम यहाँ से ले लेते हैं। और इस मैं आपको जो टास्क दूंगा ना, आपको ऐसे नहीं करना कुछ भी, आपको वो टास्क कैंडल टू कैंडल करना है। तो मेरा एक मेथड है, कैंडल टू कैंडल करवाता हूँ मैं, और वो कैंडल टू कैंडल के मैं डाटा प्राइवेट में अपने इकट्ठा भी करता हूँ। मेरे चैनल में एक प्राइवेट सेक्शन है जिसमें कम से कम चार सौ से पाँच सौ वीडियो पड़े हैं, मैंने अपने लोगों से ही वो करवाया, उन्हीं की मैं आपको वो चीज़ें शेयर कर रहा हूँ, जो मैं क्लिप देता हूँ ना उसी की क्लिप्स हैं। तो मैं वैसे ही आपसे मैं चाहूँगा कि आप भी वैसा करो। तो कैंडल टू कैंडल का मतलब ये होता है कि आपने डेस्कटॉप पे ये चार्ट खोल लिया, जैसे मुझे नहीं दिख रहा आगे का मार्केट क्या है, मैं नहीं देख के आऊंगा, मैं रेंडमली कहीं कोई जगह निकाल लूंगा। फिर मैं अपने इस पे कीबोर्ड पे जाऊंगा और आगे का बटन प्रेस करूंगा, तो एक कैंडल मेरे सामने आएगी, सिर्फ एक कैंडल। जैसे ही मैं एक की प्रेस करूंगा एक कैंडल आएगी, मुझे नहीं पता आगे का मार्केट क्या है, ठीक है। तो मुझे इसी तरह से वो टेस्टिंग चाहिए, सबसे वो टेस्टिंग चाहिए। मैं उसको ट्रेड करने के लिए अभी नहीं बोल रहा, क्योंकि उसको पहले आप, आपको अच्छे से सीख, वो उतनी डेंजर है अगर आपने उसको प्रॉपरली नहीं किया तो, ठीक है।
पहले तो मैं एक बार यही सोचा था यूट्यूब पे नहीं दूँ, लेकिन ठीक है, फिर आज मूड बन ही गया तो चीज़ें बता देता हूँ, और ये काफ़ी बेहतर भी रहेगा। अब मान लो मार्केट ने एक यहाँ एक लो तैयारी, लो तैयार कर लिया है। मार्केट अगर कहीं से गिरता हुआ गिरता हुआ गिरता हुआ आ रहा, एक लो तैयार हो चुका है। अब मार्केट ऊपर की साइड जाना स्टार्ट हो रहा है, तो मार्केट ऊपर की जाना, जाना स्टार्ट हो रहा है, तो हम क्या करते हैं, एक पॉइंट पकड़ लेते हैं। जैसे ये पॉइंट है, इसके बाद में हम अगला स्विंग देखेंगे। जैसे मार्केट चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, कोई नहीं, जब तक जा रहा है जाने दो। ये अगला दिन का मार्केट आ गया है, ठीक है। अभी के लिए अपना लो ये है और इसके बाद में ये लो है, ठीक है। अभी ये इसने जब तक ये हाई नहीं तोड़ेगा हम इसको कंफर्म नहीं मानेंगे, ठीक है। अभी एक पूरा पूरा स्विंग बनने दो, मतलब स्विंग का मतलब वेव पूरी नहीं हुई है, ये वेव पूरी नहीं हुई है। ये वेव अगर यहाँ पूरी होती तो इसका मतलब ये हाई तोड़ता, अब हाई नहीं तोड़ा जब तक हम इसको नहीं मानेंगे। अब देखते हैं एक वेव पूरी करनी हमें, तो हम आगे चलते हैं, एक सेकेंड, ये वेव पूरी होगी। अब यहाँ पे ये वेव पूरी होगी, ऊपर भी निकल गया। अब एक हम एक ट्रेंड लाइन लेंगे, जस्ट ये ट्रेंड लाइन, और हमेशा मैं इसमें मैग्नेट ऑन कर लो, विक को टच करना है, ये विक टच किया, दूसरी विक को टच कर लो, जस्ट। कोई भी चीज नहीं समझ में आ रही है आप पूछ सकते हो, ठीक है, कोई मेरे को दिक्कत नहीं है। अब हम इसको, इस ट्रेंड लाइन को आगे कर देते हैं, जस्ट ये वाले फंक्शन में आप यहाँ जाओगे, यहाँ क्लिक करोगे, ऑटोमेटिकली आगे बन जाएगी, ठीक है, पूरी आगे तक अनलिमिटेड बन गई है ये, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इसी को फॉलो करते हुए आगे चलते हैं। मार्केट जा रहा है, जितना भी ऊपर जा रहा है हमें कोई मतलब नहीं है, हमारा एरिया ही नहीं है। हम, मैं सिर्फ परफेक्ट ट्रेड की बात कर रहा हूँ, तो मुझे इस एरिया पे आने पे अलर्ट होना है। आ गया। अब हमें यहाँ कुछ चीजें देख सकते हैं कंफर्म होने के लिए, एडिशनल चीजें। तो जैसे कि आज आप, आज आपने अगर क्लास ली तो ये तो समझ गया हो फीबो का क्या रोल होता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एक फीबो पकड़ेंगे और ये एरिया हाई रहा है तो यहाँ के हाई के एरिया के पास हमने फीबो लगा दिया, ठीक है। इतना बड़ा करने की जरूरत नहीं, इसको यहीं तक कर लेता हूँ। अब आप ये देख रहे हो कि आपको दो कंफर्मेशन मिल रही हैं यहाँ पे। एक तो इस एरिया का प्रॉपर टच मिल रहा है, प्रॉपरली टच मिल रहा है, ठीक है। और एक आपको फीबो भी कंफर्म कर रहा है, क्योंकि फीबो क्या बताता है, फीबो आपको बताता है कि आपका जो ट्रेंड था वो प्रॉपर रिट्रेस हो चुका है, यानी कि एक हेल्दी रिट्रेसमेंट ले रहा है। और हेल्दी रिट्रेसमेंट लेके मार्केट अगर दोबारा से चलता है तो एक अच्छा चांस होता है कि ऊपर की साइड में अच्छा मोमेंट दे, ठीक है भाई। ट्रेंड लाइन कॉन्सेप्ट में हम यही चीज सीखते हैं कि ये वेव है, यहाँ आई है, यहाँ भी फीबो होगा, देखना इस फीबो की देखना इंपॉर्टेंस कितनी होती है। अगर मैं हटाऊंगा तो ये चीजें हटेंगी नहीं, चल ठीक है। अब मैं एक फीबो और लगा के दिखा देता हूँ, लेकिन यहाँ पे हमारे पास ट्रेंड लाइन नहीं थी।
ये ले लेता हूँ इससे नीचे वाला। देखो ये फीबो की क्या इंपॉर्टेंस है, ये फीबो हमें बता रहा है कि मार्केट किस लेवल पे ठहर सकता है। देखा मार्केट यहाँ से चला और इसी लेवल का वो, अब, अब आपको पर्टिकुलर यहाँ पे आपके पास ट्रेंड लाइन तो नहीं थी कि आपको प्रॉपरली डिटो पता चल जाए, नहीं पता चल सकता। तो हम कैसे पता कर सकते हैं?
ईयर में कितने डेज,
हम पता कर सकते हैं। हाँ, आज भी मैंने क्लास में क्या बताया कि इसके साथ में एक चीज और अटैच करते हैं, कोई बोल सकता है?
अब पहले एक बार बता, वीक में सेवन डेज कितने वीक वीक में, वीक होता है पूरा हफ्ता, कितने दिन होते हैं?
हम क्या लेंगे, यहाँ फेस ले लेंगे, यहाँ के आसपास अगर मार्केट कहाँ ठहरा होगा, यहाँ ठहराव लिया था तो यहाँ के आसपास हमारे पास फेस है।
तो ये हो गया पूरा हफ्ता। एक महीने में कितने हफ्ते?
अब हुआ क्या, यहाँ के आसपास मार्केट आया, यहाँ ठहराव लिया और यहाँ ठहराव लिया और यहाँ ठहराव लिया और वही ठहराव यहाँ के आसपास आ रहा है और वही ठहराव यहाँ के आसपास आ रहा है।
एक महीने में सात बारह दो
यहाँ के एसएल खाए हैं जस्ट और 50 में आया है, उस टाइम 50 में प्रॉपर नहीं था, 50 के मिड में भी आ गया और एक फेस भी मिल रहा है और यहीं से मार्केट ऊपर चल रहा है। लेकिन हमारी विधि यहाँ नहीं लगेगी, हमारी विधि इस ट्रेंड लाइन के बेस पे है। ये चीजें सब एडिशनल है, फीबो भी एडिशनल है और बाकी चीजें फेस भी लेंगे वो भी एडिशनल है। अगर हम यही फेस अगर ऊपर की साइड भी देखें, क्योंकि 15 मिनट का फेस हमारे लिए इतना इम्पोर्टेंट, वो सिर्फ एक व्यू के लिए इम्पोर्टेंट होगा, पर्टिकुलर एक एग्जैक्ट पॉइंट पकड़ने के लिए इम्पोर्टेंट नहीं होगा। अगर यहाँ देखते हैं तो यहाँ तक मार्केट आया था, देखो यहाँ तक आया था मार्केट, और यहाँ भी इम्पोर्टेंस निकल रही है क्या, लगभग यहाँ का एक रुकावट आ रही है, यहाँ की एक रुकावट आ रही है और यहीं के आसपास आ रहा है। तो ठीक है, मार्केट यहाँ, यहाँ से भी देखेंगे तो एक इम्पोर्टेंस है, मार्केट यहाँ से पलटने के लिए सही है। ठीक है, अब हमें यहाँ बनना कंजूस, और कैसे बनना और कैसे प्ले करना है वो देखते हैं। किसी का भी यहाँ तक कोई सवाल और न समझ में आया पूछ सकता है। ठीक है, अब मैं इसको हटा देता हूँ, इसकी जरूरत आ रहा है।
समझ में आया।
अब हम एक लेंगे सीधा सीधा सा एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेंगे। ठीक है, कहीं भी प्लेस कर देता हूँ मैं। इस लाइन को हम एग्जैक्ट उस जगह टच करेंगे, इस एरिया को। एक मिनट, इसको हम और जूम कर लेते हैं।
नवंबर की स्पेलिंग बोलो।
इस लाइन को बिल्कुल हम इस लाइन के साथ जो टच हो रहा है ना, क्योंकि देखो हमने विक को प्रॉपर लिया है, ये देखो यह नहीं है, ये थोड़ा सा ऊपर करते हैं, ये देखो। अब आप, आप ये देख रहे हो कि इस लाइन का प्रॉपर टच आ रहा है, जो इसके साथ भी मैच कर रही है और इस वाली प्राइस के साथ भी मैच कर रही है। ठीक है, दोनों का क्रॉस आ रहा है, उसी जगह पे हमने टच कर लिया, तो हमारे पास एक रेट आ, रेट आ गई सैंतीस पाँच सौ नब्बे। आप ये रेट देख लो, सैंतीस पाँच सौ नब्बे। अब हमें सैंतीस पाँच सौ नब्बे के ऊपर अपना एक ब्रैकेट प्ले करना है, हमारा ब्रैकेट प्ले गेम होगा। तो अब हम जाएंगे 1 मिनट के ऊपर, यहाँ अपना 15 मिनट का काम कंप्लीट हो गया। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं।
नहीं सर।
अब चले जाते हैं हम एक मिनट के ऊपर। ये एक मिनट है, ठीक है। ये ये, ये, ये हटा देता हूँ मैं, ठीक है, इसमें सब चीजें हट जाएंगी। अब मैं ये वाली ट्रेंड लाइन को कॉपी कर लेता हूँ और इसमें ले जाके पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। वही आ गई 589। अब मुझे उसी एरिया पे पूछना, उसी जगह पे, तो मैं क्या करूँगा, इसमें से इस जगह का टाइम एक कर लूंगा और इस पे क्लिक करूंगा, इस कैंडल पे, एक मिनट, हाँ तो ये आ गया। ये दिन कौन सा है, 28 जनवरी का दिन है और 3 बजे का बात है। ये आ गया 3 बजे की, मतलब लगभग मार्केट के एंडिंग की बात है ये, ठीक है। चलो मैं निकाल ही लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। ये मार्केट आगे का देख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें भी दिख जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये मार्केट एंड का था, बिल्कुल खत्म हो गया, तो हमें इतना ज्यादा पॉइंट इसमें मिलेगा नहीं इस ट्रेड में, लेकिन फिर भी हम देख लेते हैं। हम ब्रेकेट प्ले कहाँ करेंगे और जहाँ बिल्कुल भी डिमांड नहीं है, यहाँ पे हम एक ब्रेकेट डालेंगे छोटा सा 1 मिनट के ऊपर, 15-20 पॉइंट का डालेंगे तो ऑप्शन में आपको बहुत कम सस्ता मिल जाएगा। आपने यहाँ लिया, जस्ट ये मार्केट नीचे जाने के बाद जैसे ऊपर जाने लग गए, यहाँ के आसपास आपने ले लिया। आप ये, ये रेंज देख लो, ये 1 मिनट पे लगाई है मैंने, तो करीबन ये 16 पॉइंट की है, तो ये आपका 5-7 पॉइंट की होएगी ऑप्शन में। क्यों होएगी? क्योंकि एक्चुअल में मैं 5-7 पॉइंट 16 को क्यों बोल रहा हूँ, वैसे तो आधा आधो आध होना चाहिए, लेकिन क्योंकि यहाँ डिमांड नहीं है। किसकी डिमांड नहीं है? कॉल की। हमने डिमांड और सप्लाई में क्या देखा, कॉल की कोई डिमांड नहीं, मार्केट इतनी तेजी से गिर रहा है, तो डिमांड किसकी है? पुट की। कॉल की कोई डिमांड नहीं है और आप इस जगह डिमांड कर रहे हो, यानी कि आपको सबसे सस्ती, आपने अगर यह रेट एक रेट पकड़ ली, एक कैंडल ठहर भी गई, अगली कैंडल दो कैंडल ठहर गई, उसके बाद में इसको भी ब्रेक करेगा ना, उसके बाद में तुम्हारी रेट, तुम्हारे पास वो रेट आएगी। अगर अचानक ही कोई बड़ी स्पाइक मार जाए तो अलग बात है, नहीं तो वो रेट नहीं आएगी। तो आपने जो रेट पकड़ी वो एग्जैक्ट रेट पकड़ी है, तो आपको ऐसा जैसे ही ये कैंडल यहाँ पकड़ी आपने अपना ट्रेड ले लिया, ठीक है। लेकिन मैंने वार्निंग क्या दी है, हो सकता है कि ये कैंडल बड़ी और बना दे, ऐसा इसको रेस्पेक्ट करे कोई जरूरी नहीं है। इसलिए आपको क्या क्या प्ले करना, ब्रेकट। आपका एसएल सिर्फ 4 से 5 पॉइंट का। मार्केट इसको कुछ देर के लिए तो पक्का सस्टेन करेगा, ठीक है। कुछ देर के लिए मतलब हो सकता है कि वो 2 मिनट के लिए सस्टेन कर जाए, ये नहीं है कि सीधा सीधा ब्रेक करेगा। सीधा सीधा ब्रेक करेगा तो आपको ट्रेड ही नहीं मिल पाएगी, और ऐसा करता नहीं है क्योंकि इसकी रिस्पेक्ट करता है। तो आपको ट्रेड मिलेगी भी, बेटर रेट पे भी मिल जाएगी, आप इसका अभ्यास करोगे तो। और उसके बाद में आपको ट्रेड को मैनेज कैसे करना है, मैनेज हम 1 मिनट पे करेंगे। वैसे तो ये एंडिंग का टाइम था, जो भी मिले ले ला के जल्दी से जल्दी निकलने वाली बात होती है इसमें तो। अगर हमने यहाँ ट्रेड ले लिया, हमारा पॉइंट 3 से 4 पॉइंट का एसएल है, एक बार भी अपना एसएल नहीं लगा तो हमने क्या किया, जैसे ये ये हमें ऊपर का टारगेट मिला, मतलब ये मान लो कि यहाँ के लगभग मार्केट गया, तो जो पैसा मार्केट आपको यहाँ दे रहा है वो यहाँ और यहाँ नहीं देगा, ध्यान रखना, ठीक है। या तो आप इसको कैंडल टू कैंडल एग्जिट कर दो, आपको अच्छा पॉइंट मिल रहा है और मार्केट में आपके पास टाइम है ही नहीं, या फिर आप एक एसएल को कोस्ट टू कोस्ट, जब आपका पचास सौ पॉइंट मूव कर जाता है ना मार्केट, सौ पॉइंट मान के चलो, उसमें पचास पॉइंट हो जाएगा, तो यहाँ देखना छह सौ से लेके सात सौ के आसपास आ गया है। तो आप यहाँ इसको कोस्ट टू कोस्ट कर लो और इसका वेट करो कि एक ऐसे करके नेचर बनाए फिर उसको तोड़े। तो ये नेचर बनाया इसने यहाँ के लगभग, अगर कोई जो हम जोन शिफ्टिंग की बात करते हैं तो इसने जोन क्या बनाया, यहाँ पे जोन बनाने की कोशिश करी लेकिन ब्रेकआउट नहीं किया तो जोन का कोई मतलब नहीं निकला। फिर यहाँ जोन शिफ्ट किया तो यहाँ के बाद में अगर जोन ऊपर गया तो हम इस एरिया पे रख लेते हैं, और वापस अगर ये रेट देता है पाँच सात मिनट रही है हमारे पास, पाँच दस मिनट रही, तो हम एग्जिट भी कर सकते हैं ऑर्डर को, ठीक है। लेकिन अब आगे और भी ट्रेडें देखेंगे, ये ट्रेड इतनी ज़्यादा वो नहीं है क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं था, लेकिन फिर भी अपने को अगर एसएल और प्रॉफिट के हिसाब से देखेंगे तो इसमें भी हमें पाँच गुना तो मिल गया होगा। अगर हम देखते हैं, अगर हमारी ट्रेड यहाँ हुई है एग्जैक्ट इस पॉइंट पे, एसएल हमारा ये एरिया है, एसएल हमारा कहीं कटेगा ही नहीं। और हम टारगेट देख रहे हैं तो देखो पहली बार में ये हमें यहाँ पाँच गुना की बात कर रहा हूँ मैं, यहाँ दस गुना जा रहा है। तो आपकी प्रोबेबिलिटी क्या है, आप अगर विनर बनना चाहते हो तो आपको क्या चाहिए, आपको ज़्यादा से ज़्यादा विनिंग नहीं चाहिए, आपको विनिंग चाहिए सॉलिड। मैं ये नहीं कहता कि आप दस बार में से आठ बार या नौ बार जीतोगे तो बड़ी बात है, नहीं, आप आठ बार नौ बार में जीतो, छह बार भी जीत जाओगे ना बड़ी बात है, क्योंकि आप साठ अगर पाँच पाँच गुना भी लेके जा रहे हो तो तीस ट्रिगर आप लेके जा रहे हो, और आप दे कितने रहे हो, छः पाँच तीस, यानी चार ट्रिगर आपने दिए हैं, तो चार ट्रिगर दिए तो आपके पास छब्बीस ट्रिगर पड़े हैं, और आपका बजट अगर तैंतीस ट्रिगर का है तो यहाँ कितना हो गया, फर्क पड़ता है इन चीज़ों का, आप समझो, ठीक है। तो हम वो मैनेजमेंट है, आप कैसे करते हो, मैंने मोटा मोटी उस मैनेजमेंट को बताया आपको। अब यहाँ पे आप यहाँ लोगे और यहाँ के लगभग आप निकाल दोगे, अगर आपका पांच गुना पे आप रखते हो तो पांच गुना के हिसाब से, चलो ठीक है, यहाँ के आसपास मैं नहीं कहता यहीं क्यों निकालोगे, ये एग्जिट क्या एरिया, क्या पता आगे इसके बाद कंटिन्यू रखे, तो आप कैंडल टू कैंडल निकाल लो स्विच करके। जब आपको पांच गुना से ज्यादा टारगेट मिल गया है तो आप इसको ट्रेल कर सकते हो, और आपके पास टाइम कम है तो, और टाइम नहीं है तो मैं कभी नहीं कहूंगा कि आप मतलब अगर आपके पास टाइम काफी पड़ा, मार्केट अगर यही चीज दस बजे के आसपास बनाता तो मैं कभी नहीं कहता कि आप यहाँ निकलो, क्योंकि देना क्या है वो मार्केट का हाथ का है। अगर हमने अपनी झोली छोटी कर ली ना तो मार्केट अगर 200 पॉइंट देना चाहेगा, हम 20 पॉइंट में खुश होके पछताएंगे, बाद में अगले दिन उससे बड़ी गलती कर बैठेंगे। तो हमें देना मार्केट के ऊपर है, लेना अपने ऊपर है, यानी कि हम क्या दे सकते हैं मार्केट को ये हमने तय कर लिया, मार्केट हमें कितना देगा ये मार्केट तय करेगा। हाँ, कंडीशन कुछ रखेंगे जिससे मार्केट हमसे वापस ले ना पाए।
ठीक है, अब इसी चीज पे मैं एक काम करता हूँ, ये ब्रैकेट प्ले करने का एक मेथड बताया, मेरे पास ऐसे बतेरे मेथड पड़े हैं जिन मेथड्स पे ये काम किया जा सकता है। ठीक है, अब आ जाते हैं इस चार्ट को हटा लेते हैं वापस से, अपना इसी को हम आगे कैरी करते हैं अगले दिन के लिए। ये ट्रेड आपने देख ली है और यहाँ भी हमने फीबो भी लगा के देखा है। ठीक है, और जो कैरी करके जा रहा है कैरी करके जाएगा तो फिर वही बात है, यहाँ दूरी नहीं है हमारे पास। अगले दिन मार्केट गैप डाउन खुल गया तो अगर 100-200 पॉइंट की गैप आ जाएगा, अगर ट्रेड यहाँ ली हुई है और आप यहाँ पे हो, यहाँ के आसपास मार्केट क्लोज कर रहा है, तो आप फिर भी एक सेफ साइड हो। लेकिन यहाँ आप सेफ नहीं हो तो आप कैरी करके मत जाओ। अगर यहाँ है तो कुछ बुक कर लो। अगर आपके पास मान लो कि टेन लोट पड़ी है, आप फिफ्टी सिक्सटी परसेंट बुक कर लो, फिफ्टी सिक्सटी परसेंट को होल्ड करके चले जाओ। ठीक है, ऐसा कर सकते हैं। और बाकी इसको एग्जैक्टली बुक करने का तरीका अगर देखा जाएगा तो आपने एक मिनट पे जाएंगे तो यहाँ के आसपास एक रेसिस्टेंस दिखाई देगा। देखना ये एरिया जो रुका है, दो कैंडलों का जो लो बनाया है, एक रेसिस्टेंस है, तो आप हाई भी पकड़ पाओगे। पहली बार में ही दे देगा, पहली एक मिनट की कैंडल में वो हाई दे दिया था। चलो ठीक है, अब अगर इस कैंडल पे हम दोबारा जाते हैं, इसी लाइन पे, मैंने लाइन यहीं बना ली थी, तो यहाँ पे वापस पोज मिला है।
प्लस और माइनस रखा
अब यहाँ पे क्या हुआ, इसने ब्रेक भी किया है और नीचे भी आया ऊपर भी आया, तो अब देखते हैं ब्रेकेट क्या करेगा। टारगेट देने की क्षमता बहुत बड़ी है, लेकिन ब्रेकेट क्या करेगा, एक एसएल खाता है, दो एसएल खाता है, कब कितना में देता है, क्या एक्यूरेसी रहती है वो देखते हैं। ये टाइमिंग है दस बज के पैंतालीस मिनट की।
ये सारा गलत होता है।
अब इसमें बहुत सारी एड ऑन चीजें हैं, मैं बताता हूँ। एक ट्रेंड लाइन का एक्सपायरी का टाइम भी आता है, कब एक्सपायर होती है, कब फ्रेश है, कब बहुत बेहतरीन है, वो चीजें आगे एडवांस में देखेंगे।
डबल प्लस
लेकिन अभी के लिए सिर्फ ये चीज देखो। अब यहाँ हम जा रहे हैं तो ये तीसरा टच नहीं है इसका, इसका चौथा टच है।
माइनस माइनस
ठीक है, तो हम देखते हैं यहाँ कैसे प्ले करेंगे। एक काम करता हूँ, ये है अपना दस बज के पैंतालीस मिनट का टाइम, ये आ गया देखो दस बज के पैंतालीस मिनट का टाइम।
टाइम मतलब दस
ये ट्रेड बनी बनाई कैसे है? अच्छा ये तो वही ट्रेड है, ये इससे अगला दिन ये वाला एरिया।
तारीख में दे रहा है
चलो ठीक है, ये एक सेकंड पहले हम क्या करते हैं, रूल नहीं चेंज करते, अपन एक काम करते हैं, ये वाला जो कर्सर है ना एग्जैक्ट वहां लेके जाते हैं जिस जगह के ऊपर इसका टच हुआ है, ये एरिया हो गया।
सिक्स ये पूरा टाइम लिखा है, इस पूरे को काट
ठीक है, एग्जैक्ट मार्केट ने इस, इस लाइन को टच कहाँ किया होगा, इस जगह किया होगा अगली कैंडल में, तो ये एरिया हो गया अपना सैंतीस सात सौ बाईस।
हम्म।
अब यहाँ के आसपास हमें ब्रैकेट प्ले करना है। ठीक है, अब एक मिनट में हम देख रहे हैं क्या माहौल चल रहा है, ग्रीड और इम्पैक्ट वाली चीजें तो आप समझ रहे हो, ट्रैपिंग वाली भी थोड़ी थोड़ी चीजें समझ रहे हो, अब वो भी हम इसमें अप्लाई करेंगे। ठीक है, एडवांस होएंगे तब। अब बात आ जाती है, यही लाइन को हटा देते हैं और ये वाली लाइन को कॉपी करके इसमें डाल लेता हूँ, ये पेस्ट किया, ये लाइन आ गई अपनी सैंतीस पाँच सौ चौरानवे। नहीं नहीं ये गलत कैसे हो रहा है, कंट्रोल सी कंट्रोल we, हाँ आ गई। ठीक है, अब ये वाली कैंडल के अंदर ये अगली कैंडल आ गई, एक सेकंड, एक बात बताता हूँ मैं आपको, ये लाइन इस कैंडल में टच नहीं हुई है, अगली कैंडल में टच हुई है।
कितना है? में से कितना माइनस करना है?
रेट्स लगभग वही है क्योंकि लाइन ऊपर उठ रही है। समझ रहे हो मेरी बात को? हेलो, देखो इस कैंडल में इस लाइन को टच नहीं किया है, इस कैंडल में टच किया है,
पाँच सौ
नहीं नहीं।
ठीक है।
अब आगे
जी हाँ।
तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये लाइन दिख रही है हमें कि ये कैंडल ने टच कर लिया इस इस लेवल को, प्राइस लेवल को, बट एक्चुअल में हमने इस कैंडल में ट्रेड बनाई नहीं है, हमने इस कैंडल में बनाई है ट्रेड, ठीक है। तो अभी आगे आ जाते हैं एक बार। तो ये जो एरिया दिख रहा है ना, देखो मैं यहाँ कर्सर मार्क करूंगा तो उसके साथ साथ आपको ये पता चल जाएगा कि ये कैंडल है, ये कैंडल है। अगर मैं ये एरिया में टच किया मार्केट, तो देखो इसमें वो पिछले वाली कैंडल ही है, तो यहाँ हमने एंट्री नहीं ली।
ये वन
उसके बाद जाते हैं, ये देखो ये ये, ये कैंडल पे जाते ही अगली कैंडल पे स्विच हो गया पंद्रह मिनट, ठीक है, यहाँ पे जाते ही। तो इसका मतलब ये एरिया आ चुका है, मार्केट टच कर चुका है, मार्केट तेजी से नीचे निकला है। अब हमारा ब्रेकेट तैयार कर लेते हैं हम। ब्रेकेट हम बॉटम से बॉटम प्लेस को चूज करेंगे, जो भी हमें मिल रहा होगा उस टाइम के लगभग। तो मैं सोच रहा हूँ कि इस कैंडल में तो पिछ, इस कैंडल में तो पिछले वाले पे था, इसी कैंडल में इसने टच किया है, तो ये ये कैंडल ठीक है, ये कैंडल के ऊपर बना लेते हैं हम, नीचे के पोर्शन में यहाँ बना लिया हमने ब्रेकेट।
ये साइन ज़रूर डालना है। प्लस का समझ गया?
और ब्रेकेट बनाया कितने पॉइंट का, ये बनाया हमने मात्र तेरह चौदह पॉइंट का। चाहो तो आप इसको थोड़ा बहुत स्पेस दे सकते हो, लेकिन मैं मैं ये कहूंगा इस थ्योरी का मतलब यही है कि आप कंजूस बनो ज्यादा से ज्यादा। ट्रेड चाहे चार बन जाए लेकिन अपने को देना नहीं है एक बार में। देखो आप दस पॉइंट दोगे ना तो चार बार में आप चालीस पॉइंट दे जाओगे, और मैं चार पॉइंट दूंगा ना तो चार बार में मैं सोलह ही पॉइंट दूंगा, चालीस पॉइंट नहीं दूंगा। बेशक मेरी ब्रोकरेज ज्यादा लग जाए, अब कोई इश्यू नहीं है ब्रोकरेज, मैं इधर कमाऊंगा अच्छा, मुझे इतना पता है। और मार्केट अगर ऐसे करके नीचे ज्यादा निकल जाए, मेरा क्या लेके जाएगा? जब मेरे पास देने के लिए दो रुपये है, एक रुपये है, तो मैं उससे ज्यादा नहीं दूंगा। अब ठीक है, अब हम यहाँ देख लेते हैं इस थ्योरी में आगे क्या करेंगे। यहाँ पे इस कैंडल में नीचे निकला, इसी कैंडल इसके बाद में ये नीचे गया, इस कैंडल में जैसे ऊपर आया यहाँ पे अपना ट्रिगर हो गया, ठीक है, यहाँ अपना ट्रिगर हो गया, एक ट्रेड हमारी यहाँ हो गई, ये ऊपर गया, ये नीचे आया, अपना एसएल हो गया, कोई बात नहीं। फिर से हमारी ट्रेड हो गई, ये मार्केट ऊपर गया। अब हम देखते हैं अपनी थ्योरी के हिसाब से कि कितना ऊपर गया है। ए, एक काम करता हूँ, इसको इसको हटा देता हूँ, इसको बाद में दोबारा लगाएंगे। ये एरिया है ना, ये एरिया से मार्केट देखो सत्तर पचहत्तर पॉइंट ऊपर गया। मैं फिर भी कहूंगा कि पचहत्तर पॉइंट पे तो हम अपना कोई टारगेट वारगेट रखते नहीं है। अगर कोई करना चाहे, देखो वो है कि फिर आदत बिगाड़ने वाली चीजें हैं कि इतनी जल्दी आप बुक कर लोगे तो बड़ा कभी नहीं ले पाओगे। देखने को तो आपको इसी ट्रेड ने आपको करीबन यहाँ पचहत्तर दिखा रहा ना, तो आपने उस एरिया में पकड़ा जहाँ डिमांड नहीं थी, तो आपको करीबन पचास साठ पॉइंट उसमें भी दिखा देगा। डिमांड सप्लाई की थ्योरी में आप जब ट्रेड करोगे तो पता चलेगा, ठीक है, दिखा देगा इतना। अरे यार दस मिनट का टाइम है, मैं जल्दी जल्दी कवर करता हूँ।
तो आपको दिखा देगा यहाँ पे। तो जो भी आप पचास साठ पॉइंट भी दिख रहा है तो आप ये मत करना कि मैं इसको ट्रेल कर लूँ, एसएल पड़ा रहने दो। ज्यादा से ज्यादा आपको दिक्कत है कि आपको अगर पचास पॉइंट का प्रॉफिट दिख गया है तो आप इतना कर सकते हो कि कॉस्ट टू कॉस्ट कर लो बस। आपको अगर बड़ा प्ले करना है ना तो आपको ये करना होगा, ये पॉइंटों का लालच छोड़ना होगा। यहाँ आप निकल जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कॉस्ट टू कॉस्ट निकल गया। मार्केट नीचे जा रहा है, कितना भी नीचे जा जाने दो। मार्केट ने एसएल खाया ना, एक बार इस एरिया को टच करने दो और उसके बाद में वापस इस एरिया में आएगा, यहाँ पे अपन दोबारा ट्रेड बनाएंगे अगली कैंडल में, ठीक है।
कॉपी मेरे से उठा दी।
यहाँ पे अपनी ट्रेड बनेगी। अब हम ट्रेड को हैंडल करेंगे क्योंकि अपने को लेना बड़ा है, तो अपना एसएल कितना लगा पहले वो काउंट करते हैं।
मैं नाराज़ हूँ इसके लिए। ये गलत क्यों करे?
एक एसएल हमारा यहाँ लगा, एक एसएल हमारा यहाँ लगा, और हम्म, एक एसएल नहीं लगा, एक कॉस्ट टू कॉस्ट हुआ है, एक एसएल लग गया।
मैं इसे कहीं देनी
और अब हम तीसरी ट्रेड लेने जा रहे हैं। तीसरी ट्रेड हम इस पे ले रहे हैं लॉन्ग की। ये हमने यहाँ ट्रेड ली है, ये अपना एसएल एरिया है जस्ट, ठीक है। इससे ज़्यादा मुझे देना नहीं है। कहीं ना कहीं आप ये बढ़ाओगे ना एरिया तो आपका रिस्क रिवार्ड बहुत ज़्यादा अफेक्ट होगा, ठीक है।
करो
अब हम देखते हैं कैसे इसको हम हैंडल करेंगे, ठीक है। अब मैं आगे का पूरा मार्केट खोल के एक मिनट पे आ जाता हूँ।
यही है।
ट्रेड हमारे पास आ चुकी है। अब ट्रेल करने का मेथड है, सिर्फ ट्रेल करने का एक ही मेथड है।
ध्यान
मैं उसमें इलियट वेव को ही महत्व देता हूँ, लेकिन इलियट वेव भी प्रॉपर नहीं। मैं इसमें ये देखता हूँ कि कहीं भी एक होल्टिंग हो जाए, एक, एक छोटा सा भी शिफ्टिंग जोन बना ले, तो ये जोन बनाया तो जैसे ही ये क्रॉस करेगा मेरा ये एरिया ऐसा हो जाएगा, ठीक है। फिर ये जोन शिफ्ट हो गया, यहाँ पे एक जोन बनाया, छोटा सा होल्टिंग हुई है, इसको क्रॉस कर दे, क्लोज कर दे, क्लोज कर दिया, मेरा ये एरिया हो गया। अब ये यहाँ के आसपास देखो क्विकली गया, क्विकली आ गया, ये जोन बना ही नहीं, तीन से चार कैंडल तो कम से कम होती है। फिर वापिस नीचे आ गया, कोई बात नहीं है, ठीक है, यहीं रहेंगे हम। और इसमें आप अपना एक वो मेथड भी ध्यान रखना, कहीं ए शेप बन रही हो, कुछ बन रही हो ना, तो एक स्टेप नीचे ही रहना। ए शेप बन जाए तो, जैसे यहाँ तुरंत ट्रेप किया हुआ है तो हो सकता है कि रिसेंट के एसएल खाने आएगा, तो आपको यहाँ से अगर ये इसने शिफ्ट कर दिया, शिफ्ट करके अगर इसने ऊपर जोन नहीं बनाया और ट्रेप किया है, देखो ये ट्रेप है, यहाँ पे एक ट्रेप मा, मान सकते हो आप। अगर ट्रेप को समझ रहे हो तो इस चीज को समझ जाओगे, मैंने आज काफी अच्छे से बताया है ट्रेप क्या होगा। अगर जोन बन गया तो अलग बात है, जोन नहीं बना तो वो ट्रेप ही है। जैसे ये मारा बाजू कैंडल ट्रेप है, ये जो ताज बना है वो ट्रेप है, क्योंकि मार्केट ने यहाँ जोन नहीं किया, सिर्फ ट्रेप करने के लिए गया है। तो अभी हम यहाँ ट्रेल नहीं करेंगे, ठीक है, जब तक ये पूरा प्रॉपर जोन कवर करके ऊपर ना जाएगा, जब तक यहाँ पे अपना एसएल है, ठीक है, ये चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा। अब हमें उम्मीद है कि ये एसएल खाने के बाद मार्केट ऊपर जा सकता है, तो यहाँ देखना यही एसएल खाएगा जस्ट, और हमने अगर ट्रेल किया होता तो जस्ट हमारे खा जाता है। तो हमें एक कदम थोड़ा सा पीछे रहा, क्योंकि देखो इतना प्रॉफिट है हमारे पास, तो इससे इतना और होने में कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है।
चलें फिर जरा ध्यान से देखो।
तो हम एक कदम पीछे रहेंगे जब ऐसा मामला होगा, मार्केट अगर पोज करके करके ट्रेप करके ही जाना होगा तो, ठीक है।
ये सब
एक कदम पीछे हमने रखा, अब ये एरिया जब भी क्लोज कर जाएगा ना, ये एरिया प्रॉपरली, तो हम ट्रेल कर लेंगे, ठीक है। एक काम करते हैं, इसको एक बार मैं मिटाता हूँ, आगे चलते हैं, ठीक है। अब ट्रेलिंग कैसे कर रहे हैं देखना। अपना ट्रेलिंग था इस जगह पे, इस जगह पे मार्केट ने इस लेवल को तोड़ दिया, इस लेवल को भी तोड़ दिया, इस लेवल को तोड़ा, इस लेवल को तोड़ा, तो हमने ये थोड़ा सा ट्रेल यहाँ कर दिया। अब जैसे ही इस लेवल को तोड़ा, हमने इस लेवल पे ले लेके आ गए अपना, ठीक है। ये लेवल हमारा एसएल है। अब यहाँ से हम जोन शिफ्ट करते हैं तो ये ये हो जाएगा। जैसे इसने ऊपर की क्लोजिंग दे दी और ऊपर का ठहराव भी कर लिया तो हमारा एसएल ये हो गया। ये ठहराव कर लिया, ये हो गया, ये एरिया पार कर दिया, ये ये यहाँ ठहराव किया तो ये एरिया हो जाएगा। इसके ऊपर क्लोजिंग कर दी, ये प्रॉपर ठहराव ले लिया, ये दे दिया, तो यहाँ तक हम ट्रेल करके आ चुके हैं, ठीक है। अब आप यहाँ काट लो इसको, यहाँ काट लो या यहाँ काट लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। मार्केट कितना भी ऊपर जाए, अब मार्केट क्या स्ट्रेस हो चुका है, मार्केट एक ही डायरेक्शन में काफी देर से भग रहा है। मार्केट को एक रिट्रेसमेंट की रिक्वायरमेंट है, और ये चीज तो आप इतना समझ ही सकते हो। मार्केट अगर देखते हो तो एक वेव में ही चलेगा, ऐसे नहीं चलेगा। चेजिंग वाले दिन जरूर चल सकता है, और चेजिंग वाले दिन भी एक आध मूव ऐसा दे देगा। तो अब हम क्या करेंगे, अपना बुक किया हमने यहाँ के लगभग, तो हम लेके जाते हैं इस एरिया में, हमने बुकिंग कर ली, ठीक है। अब आप इसको देखो कि इसमें आपने क्या रिस्क रिवार्ड लिया।
करो जो जो दिखाऊं।
बेशक आपने यहाँ लिया होता ना और आपने बात नहीं समझी होती, तो यहाँ क्या लेते और यहाँ क्या लिया। आपने 14 पॉइंट के एसएल पे दो सौ अठानवे यानी लगभग 300 पॉइंट को निकाला है, 21 गुना। क्या आप मेरी बात को समझ पा रहे हो या कोई लॉजिक नहीं निकल रहा? मुझे समझ में नहीं आ रही कि आप लोगों को अगर समझ, देखो मैं डिस्कशन में हमेशा वीडियो बनाता हूँ तो मुझे ये पता रहता है कि अगला समझ पा रहा है, तो मेरे सारे वीडियो आपको डिस्कशन में मिलेंगे, ठीक है। तो अगर आप समझ रहे हैं ना, आपको एक
हाँ जी हाँ सर समझ रहे हैं।
समझ गया सर।
हाँ जी।
एक ट्रेड एक ट्रेड एक ट्रेड ये मिली, आपको एग्जिट करने का रीजन मिला।
हाँ समझ गया।
एक ट्रेड आपको ये मिली, उससे पहले एक दो ऐसा लगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। आपने यहाँ पे कितना अच्छा लिया, बहुत अच्छा। ट्रेलिंग आप जितना एक्सपीरियंस करते जाओगे ना, जो जो आज मेरे साथ क्लास ली है ना, उसमें आप price action तो काफी समझ में आ रहे होंगे कि कैसे मैं price action बना रहा हूँ, क्या चीजें देख रहा हूँ, कैसे ट्रेपिंग बता रहा हूँ, तो उस एवज में आप बेहतर ट्रेल कर पाओगे। अब इस एरिया में एक चीज और है, यही नहीं देखते हम कि हम ट्रेल करते हैं तो बहुत सारी चीजें और भी देखते हैं price action में, लेकिन हम यहाँ इसको लाइट रखने के लिए सीधा आपको ट्रेलिंग ये बताया। अब पीछे से हम ये चीज देखने लग जाएंगे तो हमें पता चलेगा कि यहाँ के एसएल पड़े, यहाँ के एसएल पड़े, यहाँ भी मार्केट शायद ये गोट एरिया है तो इस इस एरिया में आके चल सकता है। लेकिन हमने ये भी देख रहे हैं कि मार्केट स्ट्रेच हो चुका है, मार्केट ने कोई एक अच्छा रिट्रेसमेंट लिया नहीं और रिट्रेसमेंट एरिया आ भी सकता है। देखो ये एरिया निकालने के भी मेथड होते हैं, मैं मेथड बता देता हूँ। वैसे अगर हमें ये एरिया निकालना है कि ये एरिया कैसे यहाँ से हो सकता है, तो हम एक तो ये फीबो यूज करते हैं, ठीक है। ये फीबो हमें क्या बताएगा कि यहाँ से क्या रिट्रेसमेंट ले सकता है। ये एरिया दे दिया हमें रिट्रेसमेंट का, जो एक्चुअल में यहीं पे रिट्रेस लिया और ऊपर निकल गया मार्केट, ठीक है। ये एरिया मिल गया हमें।
अब ये एरिया निकालने का एक तरीका होता है, हम इसमें एक्सटेंशन वाला फीबो लेते हैं ये, ठीक है। और ये यहाँ से मार्केट स्टार्ट हुआ, मार्केट यहाँ तक गया और मार्केट ये लिया और ये एरिया। अब इसके अंदर हमें पता क्या चीज़ चाहिए, इसको हम सारी चीज़ें हटा देते हैं ना, जीरो चाहिए हमें, ये भी नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए, फाइव चाहिए, सिक्स नहीं चाहिए, सेवन चाहिए, ये हटा दो, ये हटा दो, बाकी सब लेवल हटा दो, किसी की भी जरूरत नहीं, बैकग्राउंड भी हटा दो, ये भी हटा दो, क्योंकि खिचड़ी नहीं चाहिए। ऐसे तो हर दो कदम पे हमें लेवल मिलते हैं, वो लेके हम क्या करेंगे, कंफ्यूज होएंगे। तो हमारे पास दो लेवल आ गए, ठीक है। और वो लेवल कौन से कौन से हैं, पहला लेवल आ गया ये और दूसरा लेवल आ गया ये। जब इस लेवल के ऊपर पार हो गया तो ये लेवल ऐसा रख लो इसके नीचे, और ये अगर छू जाता तो कई बार क्या ये डिट्टो टच करता है। अब बात आती है देखो इसको परफेक्ट करने की, ये जरूरी नहीं है कि ये इसका ये क्या एक बिल्कुल मतलब इसका ट्रेडमार्क है कि ये ऊपर जाने ही नहीं देगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसके साथ में आप कोई चीज कम मतलब मिलाओगे, जैसे कि हम इसके साथ में क्या मिलाते हैं फेस, तो इसके साथ भी आप फेस मिलाओ। अगर इस एरिया के आसपास इसने हमें क्या बताया है, इस, इस लाइन ने हमें ये बताया कि इस मार्केट इस एरिया में कहीं ठहर सकता है, ठीक है, लगभग इसके आसपास, तो वो एरिया हम इधर से निकाल के लेके आएंगे। जैसे एक ये एरिया है, एक यहाँ के आसपास होल्डिंग हुई है, तो हम ऐसे करके वो निकालेंगे एरिया। अगर वो एरिया में निकालते हैं, एक काम करता हूँ इसको मिटाऊँ पहले, ये हटा देता हूँ, चलिए आ गया, अरे वो भी हट गया क्या, कंट्रोल जेड, ये आ गया। चलो अब हम लेते हैं, ये देखते हैं ये एरिया की कीमत क्या है, ये एरिया इधर के आसपास है, तो यहाँ से निकाल लो इसकी कीमत, ठीक है।
सारों ने इंडिया में बनाए थे।
तो कहीं ना कहीं हम देखेंगे तो इस एरिया में मार्केट पोज हुआ है, एक तो ये इसका बॉटम लेवल, एक इसका टॉप लेवल, तो ये बॉटम लेवल के आसपास पोज हो रहा है और यहाँ पे ट्रैप भी कर रहा है, देखो ये ट्रैप कर रहा है, हो सकता है मार्केट पलट सकता है, लेकिन क्यों हम इतना जिद करें कि यही एरिया में पकड़ में आए, इतना प्रॉफिट छोड़ भी सकते हैं, ठीक है, ट्रेल करके कोई दिक्कत नहीं है। जब इतना लिया है तो इतना, इतने के लिए हमें क्यों फाइट करना है। लेकिन मैं फिर भी आपको अगर एकदम एग्जैक्ट बनाना हो तो हम इसके साथ में हम काम करके बना सकते हैं, और हर चीज़ हंड्रेड परसेंट नहीं होगी हमेशा, ये भी ध्यान रखना, कहीं एक ही चीज़ को पकड़ के बैठ जाते हैं फिर हम छोड़ते नहीं। अब आ जाते हैं वापस हम पंद्रह मिनट के चार्ट पे। वैसे एक इसका कितना टाइम रह गया, अरे एक मिनट और रह गया। ये वीडियो वैसे क्लोज होने वाला है, एक मिनट के अंदर ये सेशन खत्म हो जाएगा, चालीस मिनट का वीडियो हो गया। चलो मैं एक लिंक दोबारा भेज रहा हूँ, इस वीडियो को अलग कर देता हूँ, अगला अलग पार्ट में बना दूंगा, ठीक है।